नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आप सभी का Jagu Bhaiji defence academy के यूट्यूब चैनल पर। Army की तैयारी करने वाले मेरे सभी युवा भाइयों को जय हिंद जय भारत। चलिए दोस्तों, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे आर्मी अग्निवीर के लिए मैथ्स का प्रैक्टिस सेट। जी हां दोस्तों, आप इंडियन Army के किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हो, इस सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस सेशन के अंदर हम डिस्कस करेंगे 15 क्वेश्चन सेम उसी पैटर्न पर, सेम उसी लेवल पर, जिस लेवल पर Army के ओरिजिनल पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप भी अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं तो इस सेशन के साथ बने रहें। पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने है, बिल्कुल ओरिजिनल लेवल के क्वेश्चन है भाई। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि दो पाइप ए और बी एक टैंक को क्रमशः 6 मिनट तथा 12 मिनट में भर सकते हैं। अगर दोनों पाइप एक साथ खोले जाएं तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा? क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है कि दो पाइप है, एक ए है एक बी है। पहला पाइप 6 मिनट में, दूसरा पाइप 12 मिनट में टंकी को भर सकता है। अगर दोनों पाइप एक साथ खोल दी जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? तो यहां पर देख रहे हैं दो पाइप है, पहला ए है, दूसरा कौन सा है बी है। पहला पाइप 6 मिनट में भर रहा है, दूसरा पाइप बी है, ये 12 मिनट में भर रहा है। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे हम, सबसे पहला काम करेंगे इन दोनों का एलसीएम लेंगे, जिससे टंकी की कुल क्षमता आ जाएगी कि टंकी कितने लीटर की है। तो 6 और 12 का एलसीएम कितना होगा, 12। मतलब जो आपकी टंकी है वो कितने लीटर की है, 12 लीटर की है। अब इन दोनों पाइपों की क्या करेंगे हम, कैपेसिटी निकालेंगे। तो यहां देख रहे हैं 12 लीटर टंकी को ये 6 मिनट में भर रहा है, मतलब 1 मिनट में कितना भरेगा, 2 लीटर। 12 में 6 का भाग लगा देंगे, यहां 12 में 12 का भाग लगाएंगे, 1 लीटर आ जाएगा। तो यहां पर देख रहे हैं दोनों पाइप एक साथ खोल देंगे, ए और बी दोनों पाइप को अगर एक साथ खोल देंगे तो पहला पाइप 2 लीटर पानी भरेगा, दूसरा पाइप 1 लीटर भरेगा। मतलब दोनों अगर साथ खोल देते हैं तो 1 मिनट में दोनों भरेंगे 3 लीटर पानी। टंकी कितने लीटर की है, 12 लीटर की है। आपसे क्वेश्चन ये पूछा है कि अगर दोनों पाइप एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय भरेगी? तो 12 में क्या करते भाई, 3 का भाग लगा दे, आंसर कितना आ जाएगा, 4 मिनट आपका आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन ए के अंदर है। क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर रहेगा option A. Next question, question number 2। Question number 2 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई। Army के ओरिजिनल पेपर में same as it is question आया था, थोड़ी बहुत संख्या चेंज हो सकती है। यदि x बराबर y हो तो 15 इंटू एक्स माइनस वाई का मान क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई, विद इन 5 सेकंड में आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन का आंसर गलत ठोक रहे थे। x बराबर y हो तो 15 इंटू एक्स माइनस वाई का मान आपसे पूछा है। तो यहां पर देख रहे हैं x बराबर y का मतलब क्या है कि जो x का मान है वही किसका है, y का है। अगर x का मान 10 है तो y का मान भी कितना होगा, 10। अगर x का मान 15 है तो y का मान भी क्या होगा, 15। तो यहां पर आप देख रहे हैं 15 को गुणा करना है किसके साथ, x minus Y. आपको पता है कि x और y दोनों की वैल्यू क्या है, समान है, तो x में से y minus करेंगे तो कितना होगा भाई, 0 होगा। और 15 को जब आप 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 0 आएगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। ओरिजिनल पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था भाई। Next question, question number 3। Question number 3 आपसे पूछा है कि 141, 139, 142, 138 का औसत क्या होगा। औसत ज्ञात कैसे करते हैं, जितनी भी संख्या है उनका क्या कर दो, योग कर दो, और जितनी संख्या है उनका क्या कर दो, भाग लगा दो। तो यहां पर संख्या कितनी है, 4 संख्या है, इनका योग करोगे कितना हो जाएगा, 560 इनका योग हो जाएगा। 4 का भाग लगाना है, कितना आ जाएगा, 140 आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number 4। Question number 4 discuss करते हैं भाई। आपके लिए प्रैक्टिस सेट बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि एक प्रैक्टिस सेट के अंदर हम मैथ्स के अधिकतर टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं। मतलब हर टॉपिक का एक क्वेश्चन रहता है, जिससे एक बार में आपकी मैथ क्या हो जाती है, रिवीजन हो जाती है भाई, जिससे आपके कंसेप्ट है ये अच्छे डेवलप हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 आपसे पूछा है कि अमित ने किसी कार्य का 3/5 हिस्सा किया। क्वेश्चन में क्या देखा है कि अमित ने किसी कार्य का 3/5 हिस्सा किया, उस कार्य का शेष भाग विक्रम ने किया। आपसे क्वेश्चन ये पूछा है कि विक्रम ने उस कार्य का कितना भाग किया। कोई भी काम अपने आप में क्या होता है, एक होता है। उसका 3/5 हिस्सा किसने कर दिया, अमित ने कर दिया। तो पीछे कितना बचा, एक में से क्या कर दे, 3/5 माइनस कर दें, कितना आ जाएगा भाई, 2/5 आ जाएगा। और ये 2/5 हिस्सा कौन कर रहा है, विक्रम कर रहा है। आपसे क्वेश्चन भी यही पूछा है कि विक्रम ने उस कार्य का कितना भाग किया, तो इसका आंसर रहेगा 2/5। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number 5। Question number 5 आपसे पूछा है कि किसी टैंक के 1/3 भाग भरने पर उसमें 80 लीटर पानी आता है, टैंक की क्षमता कितने लीटर की है। अच्छा क्वेश्चन है भाई, किसी टैंक के 1/3 भाग भरने पर उसमें कितना पानी आ रहा है, 80 लीटर पानी आ रहा है। इस 1/3 भाग का मतलब क्या है कि टोटल जो भाग है वो 3 है, 3 में से एक, 3 में से एक 80 लीटर, तो तीनों भाग कितना हो जाएगा भाई, 80 को 3 से गुणा कर देंगे, 8 या 24 मतलब 240 लीटर आ जाएगा। तो यहां पर आप देख रहे हैं 1/3 भाग भरने में, 1/3 भाग भरते 80 लीटर पानी आता है। तो इसको एक बनाएंगे, एक बनाएंगे तो ये 3 कहां पर चले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे गुणा में, तो आंसर आ जाएगा 240 लीटर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option B. Next question, question number 6। Question number 6 आपसे पूछा गया है कि किसी संख्या को 1/3 करने पर 140 प्राप्त होते हैं, तो वो संख्या ज्ञात करें। 1/3 का मतलब क्या होता है, 1/3 का मतलब क्या होता है भाई, 1/3 होता है। तो कोई संख्या मान लीजिए x है, उसका आप क्या कर रहे हैं, 1/3 कर रहे हैं, उस संख्या का क्या कर रहे हैं, 1/3 कर रहे हैं, तो आपको कितना प्राप्त हो रहा है, 140। वह संख्या का मान आपसे पूछा भाई, क्या पूछा है, संख्या पूछा, मतलब x का मान ज्ञात करना है। तो इनको क्या कर देंगे, आगे भेज देंगे, जो संख्या नीचे है वो आगे गुणा में चली जाएगी, जो ऊपर है वो भाग में चली जाएगी। तो यहां पर 140 के ये 3 किस्म हो जाएंगे गुणा में, और 14 3 कितने हो गए 42, 420 आपका आंसर रहेगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number 7। Question number 7 आपसे पूछा है कि 3y बट्टा y minus 2 बराबर -2 है, तो y का मान ज्ञात करें। क्या दे रखा है क्वेश्चन में? आपको दे रखा है कि 3y बट्टे y minus 2 बराबर आपको दे रखा है -2। आपसे पूछा है भाई y का मान ज्ञात करें, तो इस संख्या को y minus 2 को क्या कर दें, आगे भेज दें। यहां पर ये किसमें भाग में है, आगे चली जाएगी गुणा में, तो क्या बन जाएगा 3y बराबर -2 के साथ, -2 के साथ गुणा करना है किसको, y minus 2 को। तो पहले -2 को y के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा माइनस का 2y। अब -2 को -2 के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा, प्लस का 4 हो जाएगा। तो यहां पर हो गया भाई -2y plus 4। अब ये जो माइनस के 2y है इसको ले आओ इस तरफ, ये किसमें है माइनस में, इस तरफ आएंगे किसके हो जाएंगे प्लस के, तो क्या हो जाएगा 3y में 2y जोड़ दें कितना हो जाएगा 5y, 5y बराबर कितना हो गया 4। अब यहां पर देख रहे हैं 5y के किसमें गुणा में, आगे जाएगा किसका हो जाएगा भाग का, तो 4/5। तो y का मान कितना रहेगा 4/5। क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर रहेगा option D. Next question, question number 8। अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है और सेशन को लाइक नहीं किया है तो मेरे सभी भाइयों से कहना चाहूंगा भाई सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक करो और सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, क्योंकि आपके शेयर करने से हमें मोटिवेशन मिलता है जिससे हम आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन क्लास लेकर आ सकें। भाई ज्यादा से ज्यादा शेयर करो जिससे मैं आपके लिए और भी क्लास स्टार्ट कर पाऊं। इस क्लास के अलावा और क्लास स्टार्ट करना चाहता हूं, लेकिन आपका शेयर जरूरी है, आपको शेयर करना होगा, ज्यादा से ज्यादा लाइव लेकर आओ। Next question, question number 8। Question number 8 आपसे पूछा है कि राम और श्याम की आयु का अनुपात 3:4 है। राम और श्याम की आयु का अनुपात कितना है 3:4 है। यदि राम की आयु 36 वर्ष है तो आपसे पूछा भाई श्याम की आयु क्या होगी। यहां पर आप देख रहे हैं दो व्यक्ति हैं, एक है राम और दूसरा कौन है श्याम। एक है राम और दूसरा कौन है श्याम है। इनकी जो आयु का अनुपात है वो दे रखा है 3:4। इसका मतलब राम की जो आयु है उसका अनुपात है 3, श्याम की आयु का अनुपात है 4। यहां पर किसकी आयु दे रखी है, राम की आयु कितनी 36 वर्ष, तो ये राम के अनुपात के बराबर होगी। राम के आयु का अनुपात कितना है 3, मतलब 3 अनुपात का मान कितना होगा 36। 3 अनुपात का मान 36 है। अगर मैं आपसे पूछूं भाई कि एक अनुपात का मान कितना होगा तो आप कहोगे सर 36 में 3 का भाग लगा दें। जी हाँ, 3 का भाग लगाने पर कितना आ जाएगा 3 एकम 3, 3 दूनी 6, 12 वर्ष आ जाएगा। मतलब एक अनुपात का मान आपको आ गया कितना, 12 वर्ष। अब आपसे पूछा भाई श्याम की आयु, तो श्याम की आयु का अनुपात कितना है, 4, 4 अनुपात का मान निकालना है, तो एक अनुपात का मान 12 है, तो 4 का कितना हो जाएगा, 12 को 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 12 चौके कितना हो गया भाई, 48। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option D. Next question, question number 9। Question number 9 आपसे पूछा है कि एक त्रिभुज का क्षेत्रफल 84 वर्ग मीटर है तथा आधार 14 मीटर है, इसकी ऊंचाई बताओ। क्वेश्चन में क्या दे रखा है, त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको दे रखा है, इसके साथ साथ आधार की लंबाई आपको दे रखा है, आपसे पूछा है ऊंचाई कितनी होगी। तो सबसे पहले आपको पता होना जरूरी है कि त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई, 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई। और आपके पेपर में, आर्मी जीडी के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था कि त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होगा, 1/2 गुणा आधार गुणा ऊंचाई। तो यहां पर आपको दे रखा है क्षेत्रफल कितना दे रखा है भाई, 84 वर्ग मीटर, आधार की लंबाई कितनी दे रखी है, 14 मीटर, ऊंचाई आपको निकालना है तो 1/2, आधार कितना है, आधार दे रखा है 14, ऊंचाई आपको ज्ञात करना है, बराबर कितना होगा 84। अब देखिए h का मान ज्ञात करना है, आगे 84 है, इनको आगे भेजेंगे तो ये दो भाग में आगे चला जाएगा गुणा में, ये 14 h के किसमें गुणा में है तो आगे चला जाएगा भाग में, तो 14 की टेबल से काट दिया 84 को 6 बार, 6 को 2 से गुणा करेंगे, आंसर कितना आ जाएगा 12 मीटर आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। भाई अगर आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे प्रैक्टिस सेट मैथ्स के ऐसे प्रैक्टिस सेट लगभग अगर आप 50 के आसपास लगा लोगे तो जब भी पेपर देने जाओगे तो 15 में से 12 प्लस ही सही होंगे भाई, 15 में से 15 भी फोड़ सकते हो अगर आप अच्छे लेवल की प्रैक्टिस करते हो, लेकिन 12 से कम नहीं होगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, question number 10। Question number 10 original paper में पूछा गया था, same as it is question. ये जितने भी प्रैक्टिस सेट मैं आपको करवा रहा हूं ये ओरिजिनल बेस्ड क्वेश्चन है, ओरिजिनल पेपर को अच्छे से देखकर उसके बाद प्रैक्टिस सेट तैयार करते हैं आपके लिए। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा था कि 3 सही 3/4 के पारस्परिक ज्ञात करें। पारस्परिक का मतलब क्या होता है, रेसिप्रोकल। अब आपको यह समझना है कि रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है। रेसिप्रोकल का मतलब यह होता है कि अगर कोई संख्या a बट्टा b है, इसका रेसिप्रोकल ज्ञात करना है तो इसका उल्टा कर दो, जो ऊपर है उसको नीचे और जो नीचे है उसको ऊपर कर दो। अब यहां पर यह देखना है कि ये आपको एक मिश्र भिन्न दे रखा है 3 सही 3/4। तो पहले इसका सरल रूप साधारण भिन्न क्या होगी, 4 को 3 से गुणा करेंगे 4 3 12, 12 में 3 जोड़ देंगे 15, 15/4, मतलब 15/4 का रेसिप्रोकल ज्ञात करना है, मतलब उल्टा कर दो भाई, 4/15 आपका आंसर हो जाएगा, 4/15 आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा।
Next question, question number 11। Question number 11 आपसे पूछा है कि 72 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही 60 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी बिजली के खंभे को कितने समय में पार करेगी। मान लीजिए ये कोई आपकी एक रेलगाड़ी है और यहां पर एक कोई बिजली का पोल लगा हुआ है। जब भी कोई रेलगाड़ी किसी बिजली के खंभे को या किसी व्यक्ति को या किसी पेड़ को पार करती है तो हमेशा दूरी में क्या लेते हैं, रेलगाड़ी की लंबाई लेते हैं। दूरी में क्या लेते हैं, रेलगाड़ी की लंबाई लेते हैं। भाई इस कंसेप्ट को ध्यान रखना है। तो यहां पर आपसे पूछा है कितनी देर में पार कर दे, मतलब समय, और समय का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बटा चाल। समय का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बटा चाल। तो यहां पर दूरी क्या लोगे, दूरी लोगे ट्रेन की लंबाई। ट्रेन की लंबाई कितनी है, 60 मीटर। तो दूरी यहां पर लोगे 60। अब दूरी मीटर में ले रहे हैं, दूरी मीटर में ले रहे हैं तो चाल किस में लेना होगा, मीटर प्रति सेकंड में। क्या क्वेश्चन में मीटर प्रति सेकंड में है? नहीं है। किस में दे रखा है, किलोमीटर प्रति घंटा में। तो दूसरा कंसेप्ट यहां पर यह समझना है कि जब भी चाल किलोमीटर प्रति घंटा में है उसको मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करना है तो किससे गुणा करते हैं, 5/18 से। तो यहां पर कितना दे रखा है, चाल दे रखा है 72 किलोमीटर प्रति घंटा। इस 72 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 5/18 से गुणा करेंगे, ये 18 कहां चले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे। अब 18 की टेबल से काट दिया, 18 चौके 72, 5 को 4 से गुणा करेंगे 20, और 20 का भाग देंगे 60 में, तो आंसर आ जाएगा भाई 3 सेकंड। आपका आंसर आ जाएगा 3 सेकंड। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगर क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहे हैं, सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दे, और क्लास खत्म होने के बाद Army की तैयारी करने वाले कम से कम एक भाई को शेयर जरूर करोगे। Next question, question number 12। Question number 12 आपसे पूछा है कि एक विद्यालय में 60% विद्यार्थी लड़के हैं। 60% विद्यार्थी कौन है, लड़के हैं। यदि लड़कियों की संख्या 440 है तो लड़कों की संख्या ज्ञात करो। मान लीजिए कोई भी विद्यालय है, उसके अंदर जितने भी विद्यार्थी हैं वो अपने आप में क्या है, 100% है। इसमें से आपको दे रखा है कि 60% कौन है, 60% लड़के हैं, मतलब बॉयज है। तो 40% कौन होंगी, गर्ल्स होंगी। 40% संख्या किसकी होगी, गर्ल्स की होगी। अब यहां पर आपको क्वेश्चन में दे रखा है कि लड़कियों की संख्या 440 है, ये 440 कितने प्रतिशत का मान है, लड़कियों का प्रतिशत कितना है, लड़कियों का प्रतिशत है 40%, मतलब 40% का मान कितना है, 440 है। अगर मैं आपसे कहूं कि 1% का मान क्या होगा तो 440/40 होगा। अब ध्यान यह रखना है कि क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या है, आप क्या करते हो, अधिकतर 100% का मान निकाल देते हो, लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछा भाई लड़कों की संख्या, मतलब कितने प्रतिशत का मान निकालना है, 60 का निकालना है, तो 60% का मान कितना हो जाएगा, गुणा 60 करना है। अब काट दें, 20 की टेबल से काट दिया, 20 या 60, 20 दूनी 40, 2 की टेबल से काट दिया 440 को कितनी बार, 220। 220 को 3 से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा? 660 आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 आपसे पूछा है कि 81 की घात आपको दे रखा है 3/4 का मान ज्ञात करें। क्वेश्चन में क्या दे रखा है? 81 की घात, 81 की पावर है 3/4, इसका मान आपसे पूछा है। 81 की घात दे रखा है 3/4, इसका मान ज्ञात करना है। तो 81 को क्या लिख सकते हैं भाई हम लिख सकते हैं 3 की घात 4, और 3 की घात 4 का, 3 की घात 4 का मतलब क्या होता है? 81। तो 81 को हमने लिख दिया 3 की घात 4। अब इसके ऊपर घात है 3 की 3/4, 3 की घात 4, इसके ऊपर घात है 3/4। अब एक कंसेप्ट है भाई घातांक करने का, ए की घात m, इसकी घात अगर n हो तो ये घातें आपस में क्या हो जाती हैं? गुणा हो जाती हैं। तो यहां पर गुणा करेंगे इन घातों को, 3 की घात 4 गुणा 3/4, तो 4 से 4 क्या हो जाएगा? कैंसिल। अब बच गया क्या? 3 की घात 3, और 3 की घात 3 का मतलब क्या होता है कि 3 को गुणा करना है कितनी बार? 3 बार। तो कितना हो जाएगा भाई? 27 आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर रहेगा option D. Next question, question number 14। Question number 14 आपसे पूछा है कि एक टायर की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर हो तो 100 चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा। ये कोई टायर है जिसकी त्रिज्या आपको कितना दे रखा है? 7 सेंटीमीटर दे रखा है। आपसे यह पूछा है कि 100 चक्कर में यह कितनी दूरी तय करेगा। तो एक चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा? एक चक्कर में तय करेगा परिधि के बराबर। और वृत्त की परिधि क्या होती है? परिधि अगर निकालना होता है तो फॉर्मूला क्या रहता है? 2 पाई आर. तो एक चक्कर में दूरी तय करेगा 2 पाई आर के बराबर। और पाई का मान कितना होता है? पाई का मान होता है भाई 22/7। कोई दिक्कत नहीं। अब कैलकुलेट कर दें तो 2 गुणा पाई का मान कितना? 22/7, आर रेडियस त्रिज्या कितना दे रखा है? त्रिज्या दे रखा है 7 सेंटीमीटर, तो 7 से गुणा कर दें तो 7 से 7 काट दिया, 22 को 2 से गुणा करेंगे 44 सेंटीमीटर। मतलब एक चक्कर में दूरी तय करेगा 44 सेंटीमीटर। तो 100 चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा? 100 गुणा 44, तो आंसर आएगा भाई 4400 सेंटीमीटर। क्या किसी ऑप्शन में है? नहीं है। तो क्या करें, सभी ऑप्शन आप देख रहे हैं मीटर में है, आंसर सेंटीमीटर में आया है, तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर दो। तो 4400 में जब हम 100 का भाग लगाएंगे मीटर में कन्वर्ट करने के लिए तो आंसर कितना आ जाएगा? 44 मीटर आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन इस सेशन का, इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 15 आपके सामने है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई।
अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, अगर इसका आंसर आप करना चाहते हैं तो वीडियो को अभी के अभी रोक लें, 10 सेकंड का आपके पास टाइम है, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर दें। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर क्या होगा? चारों ऑप्शन आपके सामने है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, एक गलती आप करते हो ऐसे क्वेश्चन में, जल्दी से आंसर कमेंट कर दें। सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो भाई लाइक करें और क्लास के बाद सेशन को शेयर जरूर कर दें। चलिए डिस्कस करते हैं क्वेश्चन 15 का आंसर क्या रहेगा। तो यहां पर क्या सरलीकरण है, 36 भाग 9 का 1/3 प्लस 2/3 गुणा 3/2 का मान क्या हो। तो यहां पर कौन सा कंसेप्ट लगेगा सरलीकरण का? बोडमास, BODMAS। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं, हम ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। क्या कहीं आपको ब्रैकेट नजर आ रहा है? नहीं है। इसके बाद हम करते हैं ऑफ, मतलब का वाला करते हैं। तो सबसे पहले आपको सरलीकरण करना है भाई, इसको सरल करना है। और का का मतलब क्या होता है? गुणा। तो और जितना भी है उसको वैसे के वैसे रहने दें। 36 भाग 9 का का मतलब गुणा 1/3, तो यहां कट जाएगा ये 3 बार, यहां पर कितना आ जाएगा 3 प्लस 2/3 गुणा 3/2। अब क्या करोगे, अब करोगे भाई भाग। तो यहां पर 36 में 3 का भाग लगाओगे, 36 में 3 का भाग लगाओगे तो कितना हो जाएगा 12 प्लस, अब गुणा करना है तो यहां पर 3 से 3 कट गया, 2 से 2 कट गया, मतलब इसका पूरे का सॉल्यूशन क्या होगा, 1 होगा। तो 12 प्लस 1 इसका आंसर रहेगा भाई 13, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। तो आज के सेशन में हमने डिस्कस किया 15 क्वेश्चन, सेम बिल्कुल आर्मी के ओरिजिनल लेवल में जिस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं सेम उसी पैटर्न पर सेशन को डिस्कस किया हमने। तो आज का सेशन आपको अगर अच्छा लगा भाई तो आर्मी की तैयारी करने वाले कम से कम एक भाई को शेयर जरूर करोगे। आपका इस सेशन तैयार करने में बहुत ज्यादा समय लगता है, बहुत सोच समझ के इस सेशन के अंदर क्वेश्चन इंक्लूड किए जाते हैं। तो क्या आप एक शेयर भी नहीं कर सकते? आर्मी की तैयारी करने वाले हर भाई को सेशन शेयर करो भाई। जितना ज्यादा आप सेशन शेयर करोगे, जितने ज्यादा आप लाइव लेकर आओगे, मैं आपके लिए उतनी ज्यादा क्लास स्टार्ट कर दूंगा। ठीक है, तो भाई ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं एक नेक्स्ट सेशन में एक जोश और जुनून के साथ। जय हिंद, जय भारत।